तो फ्रेंग्स आज आचुके हैं हम लोग मटिया पूरूज का 24 कलेक्शन्स ले करके और यहां पर जो आज हम लोग आए वे हैं इसका खटाल का नाम है इस भी कैटल फार्म मटिया पूरूज 24 का और यहां पर फर्स्ट टम हम विजिट कियें ऐसे तो आना नहीं हुआ कभी ल जो कि आज आज आप लोग को थूरू व्लॉगिंग दिखाने वाले हैं तो आएए सिंगल जानवर एक एक करके जो खटाल के अंदर खड़े हैं उसे दिखाएंगे और आने वाले वक्त में जब यह और अच्छे बन जाएंगे तो इसे मैदान में बाहर निकाल करके आप ल तो यह है फ्रेम्स फार्म एक रूम है और इसके अंतर टोटल तीन जानवर है सामने मेरे आपको को दिखता होगा तो यह आज आप लोग को एक व्लॉग देने वाले हैं वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिजेगा और 24 कलेक्शन वापस आचुका हैं मठिया पूरूस के यह 2000 फ्रेंड 24 का सुपरेश्टार होने वाला है और यह जो कलेक्शन दिखा रहे हैं बहुत प्रेमियम कलेक्शन से ठीक है मतलब अभी के टाम पर इतना बना हुआ जानवर कोई नहीं दिखा रहा है और क्वालिटी माश्याले स्किन का और वेट वाइस जानवर पूरा का बहतरीन है ठीक है और अभी जो च्छाइपन देख रहे हैं आप लोग मतलब के च्छाई जो टश आगया स्किन में वो समझ की चलो आप लोगों का दो से तीन महीने में चले जाएगा क्योंकि जैसे ही टाइम आगया चलता रहता है महीने दो महीने गुजरते है वैसे ही स्क पड़ता है बट गर्मी जितना ही होता है उतना ज्यादा जो है वाइटने साता है स्किन में और उस हिसाब से देखा जाए तो जानवार माशाआलला जबर दस्त है ठीक है गमला पकड़ा हुआ देख सकते खा भी रहा है और मटिया पूरू समझ जो शौकिनों का जगा है मत यहां पर विजिट करें क्योंकि यहां के जो ओनर है माशाआलला बहुत ही अच्छे है और उनका जो है बिहेवियर भी काफी अच्छा है तो सोचे आज यहां इनके फार्म में एक छोटा सा व्लॉग आप लोग को दिखाए और आने वाले वक्त में आप लोग को यह सब को बहाद निकाल करके भी दिखाएंगे इन्शालला एंड क्वालिटी आप लोग देखिया फुल फ्रेम में तो यह है मत्या प्रूस का दोहजार चौबीस का वन अफ दबेश्ट कलेक्शन्स जो की है एक क्यू कैडल फार्म से तो इसका क्वालिटी माशाल आप लोग देखि कि जरूरी है ओके मतलब जिस महनी में जालर नहीं और ओवराल खुपसूर्टी नहीं मज़ा नहीं आता है और अभी डेवलप्मेंट लेगा इसका बॉड़ी में स्किन कॉलिटी तो जालर वगएर और डेवलप होगा बॉड़ी देखो यार पीछे से कितना बहतरीन बना है माशालला फुल टू मतलब जिस हम लोग कहते है न बना हुआ जानवर हो यह है और सोचो अभी तो काफी जादा वक्त बाकी है उस हिसाब से अगर देखा जाए तो जानवर बहुत है अच्छा पोजिशन में खाड़ा हो करके मतलब बॉड़ी वाइट मतलब के वाइटनेस क समझ सकता है क्या लग रहा है जानवर बाई जब सर खड़ा कर रहा है दिल खुश हो जा रहा है मैंनी को देख करके तो यह वाला बहुत हिट माल है फ्रेंट्स दोहजार चौबीस का जो की बहुत बड़ा है बहुत बड़ा ठीक है पीछे का आप लोग एक बार जो है इसका वेट देखिए कितना अलग व्यू दिख रहा है आप लोग माशाला जबरदस्त तो यह वाला जो है फ्रेंट्स मरिया पुरूस का दोहजार चौबीस का वन आप बेस्ट कलेक्शन से जो की थूरू व्लॉगिंग आप लोग को हम दिखा रहे हैं और दो चीज़ पर आप ल लुक मुझे बहुत जबरदस लगा ठीक है इसपेशली जालर के साथ जो इसका बनावाट आया है ना माशाला तो ठीक है तो यह हम लोग का माशाला हो गया मैनी फस्ट नमबर इसका एक बार आप लोग बॉड़ी को क्लोस यू से मतलब आप लोग देखिए ठीक है मैं आप तो यह है फ्रेंट्स दुसरा नमबर मैं एक एक करके आप लोग अच्छे से देखा रहा हूं पूरा का पूरा समझ जा बना हुआ यह पीछे का आप लोग प्रशन देखके जो है को अंधाजा और लगा पा रहे हैं और एक और चीज मैं आपको बताना चाहता हूं जो कह थ जानते हैं, ठीक है, कि हार्याना क्वालिटी जो होता है, फेस लुक और पूरा वाइट रहने से जो एक लुक मिलता है, पूरा ओवराल डेवलप्मेंट, माशायलला, वो बहुती टॉप क्वालिटी होता है, तो ये वाला जो हार्याना का आप लोग गए देख रहे हैं, ये बहुती टॉप लेवेल आने वाले एक साल में बनेगा क्योंकि इसका अगर नूट्रिशन अच्छा दिया गया तो इसका पूट और जालर भी डेवलप लेगा बिकॉस हरियाना में बहुत कम ऐसा जानवर होता जिसमें जालर डेवलप्ट होता है और इसमें है तो कॉलिटी आप लोग देखिए पूरा फुल वाइट है फ्रेंट्स और उस हिसाब से अगर देखा जाए एक साल के हिसाब से देखा जाए तो जानवर जो है न वो और पिंकनेस पकड़ेगा बर्थ यह चीज है कि इसका मेंटेनेंस अच्छा से रखना होगा अगर जानवर का नूट्रिशन ठीक नहीं रहेगा तो जानवर कभी भी तूट सकता है तो कॉलिटी माश्यालाब पीछे से आप लोग देखिए बहुत ही जबर्दस्द बना हुआ है और मटिया प्रूस का यह बहुत ही हिट माल है यह जो तीनों देखाएंगे यह दूसरा नंबर है यह आप लोगों का फर्स्ट नंबर मैनी थीक है बहुत ही भारी था जो कि मेरा वन अफ दा फेवरेट पॉन वाला बोलो तो यह है फ्रेंट्स हम लोगों का दूसरा नंबर जानवर जो की है वन अफ दा बेस्ट जो की फुल वाइट पैटन में है एंड मतिया प्रूस का जो ए बी जो है वो मैं देखाऊंगा जो कि आप लोगों को देखने को मिलेगा इंशालला तो यह वाला का आप लोग देखिए पीछे से थोगा देखा ले ताकि आपको इसका बनावाट पता चले कि जानवर अक्चुली में बना कैसा है ठीक है और इस जानवर के अगर आम लोग बात करें फ्रेंट्स तो टूटा हुआ नहीं है बना हुआ पूरा का पूरा फुल वाइट है दूसरी नंबर चीज तीसर नंबर चीज जो है फेस में इसका जो होड़ा सा चाई पाने जो कि चले जाये गाने वाले वक्त में और हरियाना होते वे इसमें थोड़ा सा जालर ह आप लोग देख सकते हैं, हर्याना में जालर वैसे मिलता है नहीं जल्दी, तो बॉड़ी थोड़ा देखिए, मतलब फुल टू माशालला जो है वो बना हुआ है, ठीक है, और गाबिन नहीं है कोई भी, तो ये आप लोग को थोगा कनफर्मिशन देदे, क्योंकि बहुत एक डाउट रहता है माई में, माशालला आप लोग पीछे से वाइटनेस देखिए, थोड़ा जूम करके आपको दिखाया जा रहा है, ताकि आपको क्वालिटी समझ में आए, ओके, तो फ्रेंट्स मैंनी देखा है, माईनी के बाद हर्याना देखा है, और अब ये लास्ट पीछे का आप लोग फ्रेंट देखिए, क्या लग रहा है जब जानवर घूम रहा है, ठीक है, यही चीज है फ्रेंट्स, यही चीज है, चीज बहुत माशालला अच्छा है, तीनो के तीनो, शौकी इन्दे को मैं एक बहुती इंपोर्टेंट बात कहता हूँ, जहां शौक है, वहाँ दिल से जानवरों को खिलाया जाता है, जानवर भी अच्छे से बनते हैं, माशालला, पूट देखिए, व्यू देखिए जानवर का, ठीक है, अभी जानवर जो है, अच्छे से नहाया नहीं है, बट आप लोग को बॉड़ी वेट के हिसाब से जानवर का जरूर पता चलेगा, ठीक है, वाइटनेस देखिए, कितना अच्छा है, माशालला, ये आप लोग देखिए, रेडी है, बहुत अच्छा, तो कॉलिटी आप लोग देखिए, फुल फ्रेम में, आपको जानवर जो है, हम देखा रहे हैं, जो कि है, लाश नमबर मेडिया प माशालला, क्या लग रहा है भाई, देख रहे हो, चीज़ है भाई, चीज़ है, तो ये वाला बहुती हिट माल निकलेगा, फ्रेंड्स, 2024 में क्या लग रहा है, देख रहे है, मतलब लग रहा है, कोई मखमल को जो है, फोल्ड कर दिया, इतना जादा हेवी हो गया, ये ये दो नमबर, ये था, एक नमबर, देखिए, सब माशालला, टॉप क्वालिटी का है, ऐसा कोई भी ने, इसमें फॉल्ट हम निकाल सके, सब अपने आप में है, सब जानवर जो है, वो पीछे से बने हुए है, उसी में भी फॉल्ट नहीं है, ठीक है, इसका जैसे माशालल पूट बहुत अच्छा है, तो दूसरे का बनावत अच्छा है, तो कॉलिटी आप लोग माशालले देखिए, ये है मैनी, जो कि आपको दिखाए, दूसरा नमबर था, वन अफ दा टॉप हरियाना, और तीसरा नमबर भी आप लोग देख रहे है, ये भी बहुत ही हिट कले देखेंगे वो लोग, ये ही होता है कि शौक मरना नहीं चाहिए, चीज देखो कितना जबरदस्त है, तो ये है फ्रेंड्स, मटिया प्रूस का तीनो का तीनो जानवर, जो कि आने वाले वक्त में, इंशालला हम लोग सब आपको अच्छे सिप शोकेस करेंगे, बट ये में अभी भी जो है, हिट कलेक्शन्स एविलेबल है, ठीक है, जो कि अभी फिलाल सेल के लिए नहीं है, बट हाँ, आने वाले वक्त में अगर होगा, तो जरूर बता दिया जाएगा आप लोगों को, तो ये क्वालिटी माशालला बहुत ही यूनिक है, 2024 का, जो कि आपको हम दिखाए हैं, जिसका आप लोग मांग कर रहे थे कि भाई जल्दी से लाइए, जल्दी से लाइए, कोई अच्छा कलेक्शन्स लाइए, 2024 का तो आपको हम घुमा दिये थूरू व्लॉगिंग, ये मटिया पूरूस का एक छोटा सा टूर व्लॉग इसमें तीन जानवर रख मैनी का बहुत ही जबरदस्त है, तो ये बहुत ही यूनिक फार्म है, जिसमें तीन बहुत ही रेडी माल है, आप आप लोग को अच्छा लगा होगा, जो हम व्लॉग दिये हैं, सिंगली, अच्छे से थोड़े देर तक रखे, एक जानवर को दो से धाई मिनित तक रखे, औ थैंक यू सो मच फर वाचिंग इस वीडियो, लाइक और शेयर के जरूर कर दीजेगा, और इस भी कैटल फार्म आपको कैसा लगा, तीनो जानवर, कमेंट स्क्षिं में अपना राय जरूर दीजेगा, थैंक यू सो मच फर वाचिंग